हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Instagram की दूसरी आईडी लॉगिन कैसे करें बिना पासवर्ड के। अगर आपको पासवर्ड भूल गया है फिर भी आप दूसरी आईडी Instagram की लॉगिन कर सकते हैं बहुत आसानी से। बस आपको ये वीडियो पूरा वॉच किए रहना है। तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने Instagram पर। तो हम अपना Instagram ओपन कर लेते हैं। तो जैसे आप ओपन कर लेंगे फिर यहाँ पर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर देना। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपको सबसे नीचे चले जाना है। तो जैसे आप सबसे नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको ऐड अकाउंट पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको लॉगिन इनटू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लॉगिन इनटू पर क्लिक कर देंगे फिर आपको सबसे नीचे स्विच अकाउंट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर देना। तो हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर लेंगे फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉरगेट your password का ऑप्शन आ जाएगा या गेट हेल्प विथ लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको गेट हेल्प लॉगिन पर क्लिक कर देना है या फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। तो हम गेट हेल्प लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम, ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर डाल देना है। तो यहाँ पर हम अपना यूजर नेम दे देते हैं दूसरी आईडी का। तो जैसे आप दे देंगे फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको सेंड ईमेल पर क्लिक कर देना है या सेंड एसएमएस पर क्लिक कर देना है। तो हम सेंड ईमेल पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपकी ईमेल पर एक एसएमएस चला जाएगा। जी हाँ, तो हम चलते हैं अपने ईमेल पर। तो जैसे आप अपना ईमेल ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे ईमेल पर एक एसएमएस आ गया है। तो हम इसे ओपन करते हैं। तो जैसे आप ओपन करेंगे तो रीसेट your password का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर देना। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको न्यू पासवर्ड बना लेना, फिर आपको रीसेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना। तो जैसे आप रीसेट पासवर्ड पर क्लिक कर देंगे तो आपकी आईडी यहाँ पर ओपन हो जाएगी। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे ओपन करना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती।